हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में जिसका काम मेनली जो वात दोष को बैलेंस करके आपके न्यूरोमस्कुलर डिसऑर्डर्स को ठीक करने का काम है। और जो है ये अमेजिंग हर्ब क्योंकि आपके नर्वस सिस्टम को ठीक कर रही है तो इससे जुड़ी हुई कितनी ही प्रॉब्लम्स हैं जिनको ठीक करने के लिए मेडिसिन जो है अकेले ही बहुत इफ़ेक्टिव है। और ये अमेजिंग आयुर्वेदिक मेडिसिन आयुर्वेद में जो है Rasraj Ras के नाम से जानी जाती है। तो आज हम Rasraj Ras के बारे में ही यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो ख़ास तौर से सबसे पहले इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है कि किस प्रकार से जो है Rasraj Ras को प्रिपेयर किया जाता है, क्या इंपॉर्टेंट कंटेंट्स इसके हैं, क्योंकि किसी भी मेडिसिन के बारे में बेनिफिट जानने से पहले आपको उसके कंटेंट्स की जानकारी होना भी इक्वली इम्पोर्टेंट रहता है। तो Rasraj Ras के मेन इंग्रेडिएंट की अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो है मेनली मरकरी यानी कि पारद का इस्तेमाल किया जाता है लगभग 40 ग्राम्स के करीब। अभ्रक सत का प्रयोग करते हैं इसमें। ये जो है हम जो मात्रा बता रहे हैं ये जो है आप इसको रेशो समझ सकते हैं कि किस रेशो में इसको इस्तेमाल किया जाता है, वो क्वांटिटी के हिसाब से मात्रा जो है अलग-अलग कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन यहाँ पर ये रेशो के लिए जो है बताया जाता है। अभ्रक सत का प्रयोग 10 ग्राम किया जाता है, स्वर्ण भस्म 5 ग्राम, लौह भस्म 5 ग्राम, रजत भस्म 5 ग्राम और वंग भस्म 5 ग्राम। तो ये सारे जितने भी जो मेटलिक भस्में रहती हैं इसका इसमें इम्पोर्टेंट रोल रहता है, तो इनको इस रेशो में इस्तेमाल करते हैं। इन सब के फाइन पाउडर को एलोवेरा जूस के साथ जो है बहुत अच्छे से मिक्स किया जाता है। इसमें जो है इसके बाद कुछ हर्ब्स का प्रयोग करते हैं जो इसमें ऐड की जाती हैं, वो मेनली इसमें अश्वगंधा, लौंग, जायफल और शीरकाकुली, इन सब हर्ब्स को इसमें मिक्स किया जाता है और साथ में इसमें काकमाची रस को बहुत अच्छे से मिक्स किया जाता है ताकि जो है इसके टैबलेट्स फॉर्म किए जाएं। और इस प्रकार से ये सारे इंग्रेडिएंट्स को मिला करके तैयार होती हैं Rasraj Ras. ख़ासतौर से टैबलेट की फॉर्म में आप इसको इस्तेमाल करते हैं क्योंकि वो एक प्रॉपर डोज भी आप उसमें जो है उसकी आ, सेट कर सकते हैं। तो डोजेज की अगर हम बात करते हैं, जो Rasraj Ras है वो 125 mg से लेकर के 250 mg के करीब जो है इसकी डोज ली जाती है, या फिर हम यूँ कहें कि एक से दो टैबलेट दिन में एक बार या दो बार आप दूध के साथ खाने के बाद इसके इस्तेमाल करेंगे। तो ये तो हुई फ्रेंड्स इसके डोजेज और इसके कंटेंट्स की बात। अब हमें बेनिफिट जानना इसका ज़रूरी है कि किस किस प्रॉब्लम के लिए जो है आप Rasraj Ras का प्रयोग कर सकते हैं। तो इसका सबसे पहला बेनिफिट है कि जैसे कि हमने बात की शुरू में ही कि नर्वस डिसऑर्डर्स पे ये काम करता है और जो मेन नर्वस डिसऑर्डर देखने में आम लोगों को भी मालूम है वो है paralysis. चाहे वो पूरी बॉडी का paralysis हो या फिर आधी बॉडी का paralysis जिसको hemiplegia कहा जाता है, या फिर facial palsy हो, तो इन किसी भी प्रकार के paralysis के लिए जो है Rasraj Ras बहुत अच्छी औषधि के रूप में काम करता है। इसके बाद जो है किसी भी प्रकार का हियरिंग डिफेक्ट या फिर कोई dizziness मतलब चक्कर की अगर प्रॉब्लम रहती है तो उसको भी ठीक करने के लिए Rasraj Ras बहुत अच्छा काम करता है। इसके बाद जो है इसका अगला बेनिफिट की अगर हम बात करते हैं तो क्योंकि ये आपके जो हैं नर्व्स और मसल्स को स्ट्रेंथ दे रहा है, तो जिन लोगों को स्ट्रोक की प्रॉब्लम हो जाती है तो वहाँ से रिकवर करने के लिए बहुत ज़रूरी रहता है स्ट्रोक के पेशेंट्स को उनके नर्व्स और उनके ब्लड वेसल्स की स्ट्रेंथ को रीगेन करना, तो इसके लिए भी Rasraj Ras का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद Rasraj Ras जो हैं कुछ सेरिब्रल डिसऑर्डर्स जैसे कि सीजर्स, जिसको आम भाषा में आप मिर्गी के नाम से जानते हैं, उसके लिए भी बहुत अच्छा काम करता है। Rasraj Ras को आयुर्वेद की भाषा में वाजीकर बताया गया है और जो है मेडिकल टर्म्स की अगर हम मॉडर्न मेडिकल टर्म्स की बात करें तो एफ्रोडिजिक इसको कह सकते हैं। तो स्ट्रेंथ बनाने के लिए भी जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद ये तो हुई शारीरिक समस्याओं की बात। इसके बाद जो है ये मानसिक रोगों जैसे कि सीजोफ्रेनिया या डिप्रेशन की प्रॉब्लम अगर किसी को है तो वहाँ पर भी Rasraj Ras अपना बहुत अच्छा काम करता है। इसके बाद फ्रेंड्स जो रूमेटॉइड आर्थराइटिस की प्रॉब्लम है उसको मैनेज करने के लिए भी Rasraj Ras इक्वली इंपॉर्टेंट है। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट बेनिफिट जो Rasraj Ras का बताया जाता है वो है टेटनस की प्रॉब्लम, या फिर जो है किसी के बैक में स्टिफनेस आ जाए तो यहाँ पर भी Rasraj Ras अपना जो है फ़ायदा देता है। और बहुत ही मैजिकल फ़ायदे हैं कि आपका नर्वस सिस्टम जो ऑलमोस्ट डेड भी लोगों का हो जाता है उसको भी ठीक करने के लिए Rasraj Ras काम करता है। तो अब ज़रूर इन सारी प्रॉब्लम्स को देखते हुए अगर किसी को किसी भी प्रकार की इस तरीके की दिक्कत है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह के साथ, क्योंकि इसके अंदर भस्मों का प्रयोग किया जाता है तो डॉक्टर की एडवाइस ऑफ कोर्स बिल्कुल इसमें ज़रूरी है।
तो आप अपने डॉक्टर की सलाह के साथ Rasraj Ras का प्रयोग करके इसके सभी benefits को ले सकते हैं। हाँ, कुछ प्रिकॉशंस का ध्यान रखना भी यहाँ पर ज़रूरी है। तो जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं या लैक्टेटिंग मदर्स हैं वो इसको अवॉइड करेंगे। बाकी लोग जो हैं Rasraj Ras का प्रयोग जो है अपने नर्वस और मस्कुलर डिसऑर्डर्स के लिए कर सकते हैं और जो है हेल्दी जीवन जी सकते हैं। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much friends for watching. Stay healthy, live well.